हेलो फ्रेंड्स, तो आज चलने वाले हैं हम XML की तरफ, यानी कि हमारी यूआई डिज़ाइन की तरफ। तो पिछली क्लास में हमने android studio के बारे में जाना था, तो आज हम जानने वाले हैं XML के बारे में, यानी कि Android के अंदर यूआई डिज़ाइनिंग जो है, मतलब यूआई कैसे डिज़ाइन की जाती है, उसका मेन जो लैंग्वेज है, यानी कि जिसमें हम डिज़ाइन करने वाले हैं, यानी कि XML, तो वो क्या चीज़ होती है, उसको कैसे इंटीग्रेट किया जाता है, मतलब क्या मेन मेन पैरामीटर्स रहते हैं, क्या की पॉइंट्स आपको ध्यान रखने पड़ेंगे Android Designing को समझने से पहले। तो Android Designing यानी ui डिज़ाइनिंग जो है वो Android की होती है XML के अंदर। तो XML को पहले समझते हैं, फिर हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे कि कैसे आप डिज़ाइन कर सकते हो android studio के अंदर अपनी ऐप के रिगार्डिंग। ठीक है, तो चलते हैं सीधा Android XML। तो XML होती क्या है? तो XML is just like HTML, एक मार्कअप लैंग्वेज है जिसका फुल फॉर्म होता है एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। अब इन तीनों चीज़ों को एक अच्छे से समझेंगे। सबसे पहले समझते हैं लैंग्वेज। देखो, लैंग्वेज एक ऐसी चीज़ है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, language is a way of communication. तो आप यहाँ पे कम्युनिकेट कर रहे हो कंप्यूटर से या Android ओएस से कि आप जो कोड लिख रहे हो, जो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड कर रहे हो, वो कंपाइलर जो है कंपाइल कर रहा है, देन उसको एग्जीक्यूट कर रहा है रन टाइम पे। तो आप जो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन लिख रहे हो उसके अकॉर्डिंग कुछ भी काम प्रोसेस हो रहा है रन टाइम पे। तो इसीलिए हमको लैंग्वेज की जरूरत पड़ती है कि हमको उस पर्टिकुलर जिस लेवल में एक आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है या एक आपका Android मैनेजर है, वो जिस लैंग्वेज में कम्युनिकेट करते हैं, हमको भी उस पर्टिकुलर लेवल में कम्युनिकेट करना पड़ेगा। और क्योंकि हम एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लिख रहे हैं, तो वो जो लैंग्वेज हम लिखते हैं वो एक्चुअल में कोड कहलाता है, यानी कि सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस कहलाता है। ठीक है, तो लैंग्वेज का मतलब समझ में आया। अब एक्सटेंसिबल और मार्कअप का क्या मतलब होता है वो आपको यहाँ स्लाइड में पता चलेगा। देखो, सबसे पहली चीज़ तो XML जो है वो इनिशियली जो यूज़ में आती थी वो ट्रांसफरिंग या स्टोरिंग डेटा के लिए यूज़ में आती थी। अगर आपको डेटा स्टोर करना है या ट्रांसफर करना है उसलिए यूज़ आती थी। ठीक है, ये सेम एज आपकी जो HTML है वैसी मार्कअप लैंग्वेज है। HTML और XML में सिर्फ और सिर्फ ये डिफरेंस है कि HTML डिजाइनिंग पर्सपेक्टिव से यूज आती है, जबकि आपकी जो XML है इनिशियल फेज में डेटा स्टोर करने के लिए या बैकएंड के लिए बनाई गई थी। ठीक है, फिर आते हैं हम HTML जैसी भी है, मतलब मार्कअप लैंग्वेज ही है। और मार्कअप का मतलब एक्चुअल में क्या होता है, जब भी आप मार्कअप लैंग्वेज की बात करेंगे, मतलब कि जो भी टेक्स्ट में फॉर्मेटाइजेशन करना है या टेक्स्ट फॉर्मेट करना है, टेक्स्ट में चेंजेस करना है, इसलिए मार्कअप लैंग्वेज का यूज होता है। मार्कअप मीन्स चेंजिंग ऑफ या फॉर्मेटिंग ऑफ टेक्स्ट। ठीक है, तो डिजाइनिंग पर्सपेक्टिव से आपकी HTML यूज आती है, वैसे डेटा पर्सपेक्टिव से आपकी XML यूज आती है, लेकिन इनमें कुछ डिफरेंसेस है। जैसे कि आपकी HTML जो होती है वो प्री डिफाइंड रहती है, मतलब उसमें जो टैग्स यूज आते हैं वो प्री डिफाइंड होते हैं, जबकि XML जो होती है पूरी यूजर पर्सपेक्टिव होती है, यानी यूजर डिस्क्रिप्टिव होती है। यूजर डिस्क्राइब कर सकता है या डिफाइन कर सकता है अपने टैग्स को और फिर उनको हम यूज कर सकते हैं। तो ये एक चेंज होता है HTML से। दूसरी चीज़ ये रहती है कि आपका जो XML है वो केस सेंसिटिव है, देन जो वाइट स्पेसेस है वो भी काउंट किए जाते हैं, एंड अगर आप उनके टैग्स को अच्छे से प्रॉपरली क्लोज नहीं करो तो वो भी एरर क्रिएट करते हैं। तो ये कुछ फीचर्स हैं XML के जो बाकी नॉर्मल मार्कअप लैंग्वेज से थोड़े से अलग है। प्लस जो मैंने अभी आपको बताया था कि XML के अंदर प्री डिफाइंड टैग्स नहीं होते, ठीक है, मतलब आप HTML की बात करें या कोई भी मार्कअप लैंग्वेज की बात करें तो उनमें आपको प्री डिफाइंड टैग्स मिल जाएंगे, जैसे हेडिंग टैग हो गया, बॉडी टैग हो गया, जो आपको HTML में मिलता है। लेकिन XML में ऐसा कोई प्री डिफाइंड टैग नहीं होता, वो एक यूजर डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज है। तो प्री डिफाइंड टैग्स आपको नहीं मिलेंगे, आपको खुद से टैग्स डिफाइन करने पड़ेंगे, इसीलिए इसको एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज कहा जाता है। तो इसको XML किस लिए कहा जाता है? XML का जो एक्स रिप्रेजेंट करता है वो एक्सटेंसिबल के लिए रिप्रेजेंट करता है, और एक्सटेंसिबल का मतलब होता है कि इसमें प्री डिफाइंड टैग जो है वो यूज़ नहीं होते। आप इसको अपने लेवल तक इसको एक्सटेंड कर सकते हैं, जैसा आप चाहे, मतलब जैसा यूज़र चाहे वैसे उसके टैग्स डिफाइन करके उसको रन टाइम में यूज़ कर सकता है। प्लस जो मार्कअप लैंग्वेज लिखी जाती है वो इसलिए लिखी जाती है क्योंकि वो ह्यूमन रीडेबल होती है, ठीक है। तो इसमें आइडेंटिफिकेशन कैसे होता है? एनोटेशन से होता है। जो आप टैग्स लगाते हो उससे आपका जो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी है वो भी आइडेंटिफाई हो जाती है, और एक ह्यूमन भी इजीली रीड कर पाता है, क्योंकि जो इनके टैग्स होते हैं वो यूज़र डिफाइंड होते हैं, या फिर ऐसे टैग्स होते हैं जैसे हेडिंग, बॉडी, जो कि बहुत ही इजीली ह्यूमन रीड कर सकता है। ऐसा कोई टैग्स या ऐसा कोई सिंटेक्स नहीं है जिसको आपको समझने में प्रॉब्लम हो। तो ये कुछ फीचर्स होते हैं XML के, जिसमें हम हमारी जो डिज़ाइनिंग पार्ट है, जिसमें हमारा जो यूआई पार्ट है हम लिखने वाले हैं, ठीक है। अब ये तो हुई XML के फीचर्स के बारे में, मतलब XML होता क्या है, मार्कअप का मतलब क्या होता है, एक्सटेंसिबल का मतलब क्या होता है, लैंग्वेज का मतलब क्या होता है। लेकिन अब बात करते हैं कि कोडिंग करने का तरीका कैसा होता है, मतलब आपको कोड जो टैग्स वगैरह लगाने होते हैं वो कैसे करने पड़ते हैं। तो अब चलते हैं यहाँ पे, तो XML in Android. अभी तक हमने समझा कि XML होता क्या है, अब हम देख रहे हैं कि XML Android में क्या कैसे काम करता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम समझते हैं कि XML in Android मतलब XML कहाँ कहाँ यूज़ आता है। तो जो आपका रिसोर्स वाला फोल्डर होता है, जैसा कि हमने पिछले सेशन में देखा था कि android studio में रिसोर्स फोल्डर कहाँ होता है, तो उस रिसोर्स फोल्डर में ही आपको XML फाइल्स दिखेगी, क्योंकि वहीं पे आपकी जो डिज़ाइन के कंपोनेंट्स हैं यानी डिज़ाइन रिलेटेड फोल्डर्स हैं वो आपको रिसोर्स में मिलते हैं। ड्रॉएबल हो गया, वहाँ पे भी XML का यूज़ आता है। आप कोई एनिमेशन बनाते हैं Android के अंदर तो वो भी XML में डिज़ाइन होता है। देन आप कोई लेआउट बना रहे हैं तो वो भी XML में डिज़ाइन होता है। तो जितना भी आपका यूआई पर्सपेक्टिव, जहाँ पे भी आपको खुद से कोई चीज़ क्रिएट करनी है तो उसमें बाय डिफ़ॉल्ट आपको XML फाइल की ज़रूरत पड़ती है, XML में कोडिंग करनी पड़ती है, ठीक है। देन आते हैं हम XML के अंदर की बात करें। XML का कोड लिखते वक्त आपको हमेशा ये चीज़ का ध्यान रखना है कि उस XML फाइल के अंदर केवल और केवल एक रूट टैग हो सकता है। रूट टैग का मतलब होता है कि जहाँ फाइल स्टार्ट होती है, रूट मतलब उसी के अंदर सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। वो स्टार्टिंग पॉइंट है, वही सबसे लास्ट में एंड होना चाहिए, तो वो कहलाता है आपका रूट टैग, मतलब एक ही और एक ही रूट टैग आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में आते हैं Android के अंदर जब हम डिज़ाइन करते हैं, ये तो हुआ कि हम टैग्स जो लगाते हैं, टैग्स यूज़ करते हैं, जैसे कि हम HTML में यूज़ करते हैं वैसे ही हम XML में भी यूज़ करते हैं, लेकिन कुछ कंडीशंस हैं कि आप एक रूट टैग ही यूज़ कर सकते हैं। देन कहाँ कहाँ यूज़ आता है ये XML का, देन अब समझते हैं कि देखो ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ ये सिर्फ और सिर्फ एक ओवरव्यू के लिए, जहाँ हम समझ रहे हैं कि XML होता क्या है, जिससे कि आपको एक ब्रीफ नॉलेज हो। तो जो हमारा नेक्स्ट सेशन रहेगा वो Practical रहेगा, जिसमें हम एक्चुअल में कोड करेंगे XML के अंदर कि कैसे हम रूट टैग बनाते हैं, कैसे टैग्स को क्रिएट करते हैं, देन उस टैग के अंदर कैसे हम एट्रीब्यूट्स बनाते हैं, कैसे एट्रीब्यूट्स को डिफाइन करते हैं, देन उनके अंदर फर्दर चाइल्ड व्यूज़ कैसे आते हैं। तो ये सारी चीज़ें Practical भी हम एग्जीक्यूट करेंगे, लेकिन उनको एग्जीक्यूशन में लाने से पहले एक उसका ब्रीफ नॉलेज होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज का जो सेशन है XML के बारे में वो उसी के ऊपर है, ठीक है। तो आप कंफ्यूज ना हो कि ये चीज़ें आपको आ, हो सकता है हल्का सा बाउंस करें, लेकिन जब आप Practical पर्सपेक्टिव देखेंगे आगे आने वाले सेशंस के अंदर तो आपको ये चीज़ें और क्लियर हो जाएगी, ठीक है। अब चलते हैं, इसके अंदर तीन कंपोनेंट्स होते हैं जब भी हम डिज़ाइन करते हैं तो एक होता है व्यू, एक होता है व्यू ग्रुप और एक होता है आपका रूट व्यूज, जिसे हम लेआउट्स भी कहते हैं, ठीक है। तो जब भी हम Android के अंदर यूआई के अंदर डिज़ाइन करते हैं, यानी कि XML के अंदर हम डिज़ाइन करते हैं, तो हमारे पास जो ऑप्शन होते हैं वो दो होते हैं, एक होता है व्यू लेना और एक होता है लेआउट लेना, ठीक है। अब लेआउट क्या होता है, कॉम्बिनेशन ऑफ मल्टीपल व्यूज कह सकते हैं हम, जो पेरेंट टैग होता है या फिर रूट टैग होता है, जहाँ पे हमारा लेआउट आएगा। जैसे आप कोई पेंटिंग करते हैं तो पेंटिंग के लिए आपको एक कैनवास चाहिए होता है, तो कैनवास क्या कहलाता है Android के अंदर, जहाँ पे आप डिज़ाइन करोगे। जैसे आप पेंटिंग करते हैं तो आपको एक कैनवास चाहिए होता है पेंट करने के लिए। कैनवास का मतलब जैसे एक पेपर हो गया जिस पे आप इमेज ड्रॉ करते हैं या अपनी कोई भी पेंटिंग ड्रॉ करते हैं या बनाते हैं उसे, तो वैसे ही Android के अंदर जब आप यूआई बनाते हैं, यानी कि अपनी एक्टिविटी को डिज़ाइन कर रहे हैं, तो जिसके ऊपर आप डिज़ाइन करेंगे उस पर्टिकुलर स्क्रीन के ऊपर आपको सबसे पहले एक लेआउट मेंशन करना पड़ेगा। इसीलिए लेआउट जो है आपके रूट व्यूज़ कहलाते हैं। जैसा कि अभी मैंने आपको पहले भी बताया कि XML के अंदर केवल और केवल एक ही आपका रूट एलिमेंट आता है। इससे आपको पता चल जाएगा कि एक स्क्रीन के ऊपर आप एक ही लेआउट लगा सकते हैं, मल्टीपल लेआउट तो वैसे भी नहीं लगा सकते। तो वो जो लेआउट है उसके अंदर आप फर्दर अपने जितने भी चाइल्ड वो सेट करना चाहते हैं वो आप डिज़ाइन में सेट कर सकते हैं। तो फर्स्ट जो लेआउट होता है उसे कहते हैं हम रूट व्यू, और वो होता है आपका लेआउट, ठीक है। उसके बाद में जो फर्दर जितने भी व्यूज़ आप लगाएंगे वो कहलाते हैं आपके व्यूज़। अब व्यूज़ क्या होता है वो देखते हैं हम यहाँ पे। कोई भी एक रेक्टेंगुलर फील्ड, रेक्टेंगुलर फील्ड यानी कि जिसकी एक विड्थ और एक हाइट हो, जो डेटा शो करने के लिए, data in the sense text हो गया, इमेज हो गया, देन या फिर उस पर कोई इवेंट परफॉर्म करने के लिए काम आता है, ये होते हैं आपके व्यूज़, ठीक है। जैसे कि आप एग्जांपल देख सकते हो, टेक्स्ट, इमेजेस, बटन, ये सब किस में आते हैं, व्यूज़ के अंदर आते हैं। तो कोई भी आपको टेक्स्ट दिखाना है तो उसके लिए आपको एक व्यू लेना पड़ेगा, आपको कोई बटन दिखाना है तो उसके लिए व्यू लेना पड़ेगा। आई मीन पर्टिकुलर चीज़ों के लिए पर्टिकुलर व्यूज़ है, जैसे टेक्स्ट के लिए टेक्स्ट व्यू होता है, देन इमेज के लिए इमेज व्यू होता है, बटन लगाना है तो उसके लिए एक बटन होता है, वो भी एक व्यू है, व्यू क्लास से ही बना है, लेकिन वो बटन की प्रॉपर्टी को फॉलो करता है, टेक्स्ट व्यू टेक्स्ट की प्रॉपर्टी को फॉलो करता है, वैसे ही इमेज व्यू आपकी इमेजेस की प्रॉपर्टी को फॉलो करता है। देन एक होता है इनपुट लेने के लिए, उसको कहते हैं हम एडिट टेक्स्ट, जिसपे हम इनपुट लेते हैं यूजर से। तो ऐसे कई सारे व्यूज होते हैं Android के अंदर जिनका डिफरेंट डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट डिफरेंट काम होता है। अब उसके बाद में आता है आपका व्यू ग्रुप।
जैसे कि नाम से पता चल रहा है आपको, जैसे व्यू था एक व्यू ग्रुप का मतलब हो गया मल्टीपल, यानी एक से ज़्यादा, यानी कि ऐसा कंटेनर जो कंटेन करता है मल्टीपल व्यूज़ को और खुद इनविजिबल होता है, वो कहलाता है आपका व्यू ग्रुप। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख सकते हैं लिस्ट व्यू हो गया, ग्रिड व्यू हो गया। लिस्ट मतलब एक लीनियर पैटर्न में आपको लिस्ट दिखानी हो तो Android में हम उसको यूज़ करेंगे, लिस्ट व्यू को यूज़ करेंगे। देन ग्रिड पैटर्न में आपको दिखाना है, यानी कि रोज कॉलम में बताना है आपको, जैसे आप टिक टैक टो बनाएंगे तो हम ग्रिड लेआउट को यूज़ करेंगे, ग्रिड व्यू को यूज़ करेंगे। देन आता है आपका रोज एंड कॉलम में कोई डिज़ाइन शो करनी है तो अब हम क्या यूज़ करेंगे, टेबल लेआउट को यूज़ करेंगे। तो उसमें क्या है, कलेक्शन ऑफ व्यूज़ है, ठीक है, खुद इनविजिबल रहते हैं लेकिन उसमें कलेक्टिवली वो व्यूज़ को कंटेन करते हैं, इसलिए वो क्या कहलाते हैं, व्यू ग्रुप्स कहलाते हैं। देन लास्ट में आता है आपका रूट व्यूज़। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में कहा था, ये आपका सबसे पहला टैग होता है एक XML के अंदर जिसमें सारा डिज़ाइन रहेगा। मतलब स्टार्टिंग में आपको इनमें से कोई एक लेआउट लेना, यानी एक रूट व्यू लेना पड़ेगा और उसके अंदर ही सारी चीज़ें आपको डिज़ाइन करनी पड़ेगी। जैसे व्यूज़ हो गए, व्यू ग्रुप हो गए, वो आप उन पर्टिकुलर लेआउट्स के अंदर या रूट व्यू के अंदर आप डिज़ाइन करेंगे, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे कॉमन व्यू ग्रुप्स, बहुत तरह के व्यू ग्रुप्स होते हैं, ठीक है। हम जो कॉमनली यूज आते हैं जैसे कि लीनियर लेआउट हो गया, रिलेटिव लेआउट हो गया। लीनियर में जैसे लीनियर पैटर्न होगा, रिलेटिव में रिलेशंस बनेंगे अंदर व्यूज़ के, एंड फ्रेम लेआउट के अंदर हम फ्रेगमेंट्स को यूज़ करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हम डेप्थ में भी समझेंगे, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ नेक्स्ट जो सेशन है वो हमारा डिज़ाइनिंग सेशन है, तो उसको स्टार्ट करने से पहले इसका ओवरव्यू लेना बहुत इंपॉर्टेंट था कि जो हम चीज़ें प्रैक्टिकली स्टार्ट कर रहे हैं, प्रैक्टिकली करने वाले हैं अब आगे वाले सेशन के अंदर, तो उसका ब्रीफ नॉलेज हमको होना चाहिए कि क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या कंपोनेंट जिसमें यूज़ आते हैं, ताकि जब हम प्रैक्टिकली उसको इम्प्लीमेंट करें आगे आने वाले सेशन में तो आपको एक क्लियर पिक्चर दिखे, आपको चीज़ें जो है वो ईजिली समझ में आ सके, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम चलते हैं आगे। तो यहाँ पे मैंने एक XML लेआउट आपके सामने शो करने की कोशिश करी है, जिसमें ये Android studio के अंदर जहाँ पे हमारी ऐप डिज़ाइन होती है, यानी कि हमारी स्क्रीन जो डिज़ाइन होती है, लेफ्ट हैंड साइड जो लेफ्ट पैनल है यहाँ पे कोड होता है, मतलब ये एडिटर विंडो है, यहाँ पे कोडिंग होती है XML के अंदर। और राइट हैंड साइड जो आप देख रहे हैं, जो भी आप यहाँ लिखते हैं या जो कोड करते हैं उसका रिफ्लेक्शन जो है वो आपको राइट हैंड साइड में दिखता है। तो आप यहाँ पे जो भी चीज़ ले रहे हैं वो राइट हैंड साइड में आपको दिखती रहेगी। हम दोनों चीज़ें सीखेंगे, हम ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी सीखेंगे और कोड लिख के भी सीखेंगे। तो आप ये माइंड में इल्यूजन मत क्रिएट करना कि हमको कोड लिख के ही ये चीज़ मैनेज करनी पड़ती है, हम ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं। अगर मैं XML को यूज़ नहीं करना चाहता या XML में कोडिंग नहीं करना चाहता तो मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी डिज़ाइन कर सकता हूँ Android के अंदर, ठीक है। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो रूट व्यू एक्चुअल में होता क्या है। तो जैसे कि XML फाइल है, इसके अंदर आप देख रहे हो जो सबसे पहला जो टैग है वो आपका क्या कहलाता है, रूट व्यू, ठीक है, या इसको रूट टैग कहलाते हैं, ठीक है।
और इसी को हम लेआउट भी कहते हैं। तो यहाँ पे आपके हमेशा क्या मिलेंगे, आपको लेआउट्स मिलेंगे, constraint layout, relative layout, linear layout, grid layout, जितने भी लेआउट्स हैं वो सारे आप यहाँ यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। देन जो इसके अंदर आप यहाँ देख सकते हो कि यहाँ पे क्लोज नहीं हुआ है, यहाँ सिर्फ एट्रीब्यूट्स मेंशन हुआ है और अलग से क्लोज हुआ है। नीचे की साइड में आप देख सकते हो अलग से क्लोज हुआ है। ये जो टैग यहाँ ओपन हुआ है वो सबसे लास्ट में क्लोज हुआ है। रूट एलिमेंट का मतलब ही यही है कि जो सबसे पहले ओपन हो और सबसे लास्ट में क्लोज हो, ठीक है। उसके अंदर ही सारी चीज़ें डिफाइन होनी चाहिए या सारी चीज़ें डिजाइन होनी चाहिए। तो आप यहाँ देख सकते हो कि ये जो टेक्स्ट व्यू है वो इसके बीच में यानी कि इसके अंदर आता है, ठीक है। इसलिए ये व्यू है और ये चाइल्ड व्यू भी इसको कहा जाता है। एक और लेआउट की यहाँ बात करता हूँ जहाँ पे आपको दिखेगा व्यू ग्रुप का एग्जाम्पल। तो आप देख सकते हैं कि ये रूट एलिमेंट है यानी रूट व्यू है, इसके अंदर एक एज अ चाइल्ड व्यू की जगह क्या लग रखा है, व्यू ग्रुप लग रखा है, ठीक है। व्यू ग्रुप कैसे हुआ, क्योंकि देखो ये ग्रिड लेआउट है और इसके अंदर मैंने मल्टीपल व्यूज को ऐड कर रखा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका व्यू ग्रुप। ये व्यू ग्रुप किसके अंदर आता है, जब मल्टीपल व्यूज जो है वो एक कंटेनर कंटेन करता है तो वो व्यू ग्रुप कहलाता है, ठीक है। एक सिंगल व्यू जो होगा, सिंगल कोई भी चीज़ दिख रही है आपको तो वो व्यू कहलाता है, ठीक है। और जो सबसे पहला एलिमेंट है वो आपका लेआउट कहलाता है, जिसे हम रूट व्यू कहते हैं, रूट एलिमेंट कहते हैं, ठीक है। तो इससे एक और चीज़ क्लियर होती है कि हम नेस्टेड डिजाइनिंग भी कर सकते हैं, यानी कि नेस्टेड लेआउट्स बना सकते हैं। लीनियर के अंदर दूसरा लेआउट लगा सकते हैं, दूसरे लेआउट के अंदर तीसरा लेआउट लगा सकते हैं। ये हमारी डिज़ाइन पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये तो था ब्रीफ रिव्यू ऑफ XML कि XML में XML होता क्या है, XML की कोडिंग कैसे होती है, क्या ऑप्शंस रहते हैं, XML कोडिंग करते वक्त क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए आपको, व्यू क्या होता है, व्यू ग्रुप क्या होता है, रूट एलिमेंट क्या होता है, लेआउट क्या होता है। अब जो आगे नेक्स्ट सेक्शंस आएंगे उनके अंदर हम कोडिंग करना स्टार्ट करेंगे इन डिज़ाइन, मतलब कि हम डिज़ाइन में कैसे XML में कोडिंग करेंगे, क्या ऑप्शंस रहेंगे, कैसे लेआउट बनता है, कैसे उसके व्यूज़ उसके अंदर डिज़ाइन होते हैं, तो ये हम नेक्स्ट सेक्शन में देखने वाले हैं। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, थैंक यू।